क्या दोस्तों आपको पता है भारत देश में माघ मेले का आयोजन कहां किया जाता है? आईसीसी द्वारा जारी टेस्ट रैंकिंग में बल्लेबाजों की सूची में टॉप पर कौन रहा है और हमारे भारत देश के सड़सठवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? ऐसे ही पंद्रह बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का बोले तो 2 जनवरी 2021 का करंट अफेयर का वीडियो तैयार किया है। ये वीडियो लास्ट तक देखे, लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। चलिए बिना वक्त गवाए हम स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। मानव विकास का आरंभिक स्थान किसको माना जाता है? हाल ही में एक न्यूज में बहुत ही खूबसूरत आर्टिकल छपा था और इस आर्टिकल में से मैंने यह क्वेश्चन सेट किया है। और आपको भी पता है हमारी सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़े हुए बहुत से क्वेश्चन क्लास वन टू की Examination में पूछ लिए जाते हैं, इसलिए यह क्वेश्चन करंट अफेयर में आया। मानव विकास का आरंभिक स्थान किसको माना जाता है? भीमबेटका को। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है भीमबेटका, जो हमारे सिंधु घाटी सभ्यता का एक महत्वपूर्ण स्थल जिसका नाम है भीमबेटका। लेकिन भीमबेटका किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश में। भीमबेटका 750 से ज्यादा रॉक पेंटिंग के लिए मशहूर है। रॉक पेंटिंग के लिए इमेज में आप देख सकते हैं। और भीमबेटका मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित एक पूरा पाषाणिक आवासीय पूरा स्थल है और यह आदि मानव द्वारा बनाए गए शैल चित्रों और शैलाश्रयों के लिए प्रसिद्ध है। शैलाश्रयों और शैल चित्रों के लिए यह प्रसिद्ध है। और इसकी खोज वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर द्वारा की गई थी। इमेज में आप देख सकते हैं, नाम मत भूलिएगा कि भीमबेटका की खोज किसने और कब की थी। इसी तरह का क्वेश्चन यदि Examination में पूछ लिया जाए तो हमारा आंसर होगा उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर द्वारा की गई थी। और जुलाई 2003 में यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर स्थल घोषित किया था, यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया है यूनेस्को ने भीमबेटका को जुलाई 2003 में। और यह जगह मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से 45 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में स्थित है। और भीमबेटका में हाथी दरवाजा, आदि मानव के हाथों के शिलाचित्र सबसे पहले मिले। और भीमबेटका में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा महज 15 पेंटिंग को चिन्हित किया गया है, जहां शोधकर्ताएं एवं पर्यटक आते हैं। ऐसे तो बहुत ही शैल चित्र मिले हैं, लेकिन यह 15 पेंटिंग खूब महत्वपूर्ण है। और दोस्तों जब बात करते हैं हम मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश से जुड़ा हुआ साल 2020 का एक यूनिक वीडियो हमारी चैनल पर अवेलेबल है, आपकी जरूरत के लिहाज से आप देख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन, किसानों की आमदनी दो गुनी करने के लिए किसान कल्याण मिशन कहां शुरू हुआ? किसानों की आमदनी दो गुनी करने हेतु हमारी केंद्र सरकार ने एक लक्ष्य तय किया है कि 2022 तक किसानों की आय दो गुनी हो, इसी तरह के सरकार प्रयास करेंगे। और हाल ही में इसी को ध्यान में रखते हुए किसान कल्याण मिशन की शुरुआत की गई है उत्तर प्रदेश में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है उत्तर प्रदेश। किसान कल्याण तथा किसानों की आमदनी दो गुनी करने के उद्देश्य से जनवरी 2021 के प्रथम सप्ताह में, यानी कि शुरू हो चुका है जनवरी का प्रथम सप्ताह, तो इसी सप्ताह में किसान कल्याण मिशन का शुभारंभ किया जाएगा। कहां पर? उत्तर प्रदेश में। और उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ। और जब किसान कल्याण मिशन की बात करते हैं, इसी तरह की दो योजना वो भी उत्तर प्रदेश में सुर्खियों में है। एक है मिशन शक्ति अभियान, महिलाओं एवं बालिकाओं की सुरक्षा, सम्मान व स्वावलंबन के उद्देश्य से मिशन शक्ति अभियान संचालित किया जा रहा है उत्तर प्रदेश में। और दूसरी है योजना मिशन रोजगार अभियान, रोजगार, स्वरोजगार, कौशल प्रशिक्षण व एंटरप्रेन्योरशिप के माध्यम से युवाओं के लिए रोजगार और स्वरोजगार के विशेष अवसर सृजित करने के लिए मिशन रोजगार अभियान चलाया जा रहा है, वो भी उत्तर प्रदेश में। तो जब बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की बेसिक इंफॉर्मेशन आपको पता ही है। जैसा कि उत्तर प्रदेश की कैपिटल का नाम है लखनऊ, उत्तर प्रदेश की राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल, और उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी। लेकिन उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ यह क्वेश्चन आपको हमेशा के लिए याद रखना चाहिए। उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री एवं स्वतंत्रता सेनानी कौन थे? गोविंद वल्लभ पंत। ओके, तीसरा क्वेश्चन, एग्री इंडिया हैकथॉन के पहले संस्करण का शुभारंभ किसने किया? एग्री इंडिया हैकथॉन, पहले तो आप इस इमेज को पढ़िए, यहां लिखा है India's largest online agriculture event, यानी कि एग्रीकल्चर से जुड़ा हुआ यह इंडिया का लार्ज इवेंट है और यह चलने वाला है 31 दिसंबर 2020 से शुरू हुआ है और 17 फरवरी 2021 तक चलेगा। तकरीबन डेढ़ माह के लिए यह चलाया जाएगा ऑनलाइन तरीके से। तो एग्री इंडिया हैकथॉन के पहले संस्करण का शुभारंभ किया है हाल ही में हमारे कृषि कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है नरेंद्र सिंह तोमर। नरेंद्र सिंह तोमर हमारे किस मंत्रालय के मंत्री है? हमारे केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री भी है, ग्रामीण विकास, पंचायती राज तथा खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री है नरेंद्र सिंह तोमर। तो यह सारी बात आपको याद रखनी है। और उन्होंने दिल्ली में वर्चुअल एग्री इंडिया हैकथॉन 2020 का उद्घाटन किया।
और इनसे जुड़े हुए और भी क्वेश्चन बन सकते हैं। एग्री इंडिया हैकथॉन का आयोजन क्यों किया गया है? कृषि में नव प्रौद्योगिकी और नवाचार द्वारा उत्पादन बढ़ाना, यानी कि कृषि में भी इनोवेशन के जरिए ज्यादा उत्पाद बढ़े, इसी के लिए यह एग्री इंडिया हैकथॉन का आयोजन किया गया है। और एग्री इंडिया हैकथॉन का आयोजन कितने महीने तक चलेगा? दो महीने तक चलेगा, तकरीबन दो महीने तक। हाँ, हमने जो पिछले डेट देखी वो डेढ़ महीने की थी, ओके। और एग्री इंडिया हैकथॉन कृषि क्षेत्र में संवाद करने और नवाचारों में तेजी लाने के लिए सबसे बड़ा ऑनलाइन कार्यक्रम है। इमेज में आप देख सकते हैं वर्चुअल तरीके से सभी जुड़े हुए हैं। और एग्री इंडिया हैकथॉन के माध्यम से हमारे युवा रचनात्मक स्टार्टअप्स व स्मार्ट इनोवेटर्स के साथ कृषि क्षेत्र की बड़ी समस्याओं से निपटने में योगदान देंगे। चौथा क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रहा माघ मेला कहां आयोजित किया जाता है? सुर्खियों में रहा है माघ मेला प्रतिवर्ष कब शुरू होता है? तो याद रखो शुरू होता है चौदह या पंद्रह जनवरी को, यानी कि मकर संक्रांति के अवसर पर। और समाप्त कब होता है? महाशिवरात्रि के पर्व पर। और यह भारत में माघ मेला सबसे बड़ा कहां पर लगता है? प्रयागराज में। और प्रयाग बोले तो वहां तीन नदियों का संगम होता है, एक गंगा, दूसरी यमुना और तीसरी सरस्वती। तीनों के संगम स्थल पर यह माघ मेले का आयोजन होता है। इमेज में देख सकते हैं माघ मेला कहां पर? प्रयाग में। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रयागराज में माघ मेले में जाने इच्छुक श्रद्धालुओं को कोविड नाइन्टीन की नेगेटिव रिपोर्ट लाने अनिवार्य कर दिया है, यानी कि वहां संक्रमण न फैले। और राज्य के विभिन्न हिस्सों में होने वाले अन्य धार्मिक कार्यक्रमों में भी यह शर्त लागू रहेगी। और माघ मेला हिंदुओं का सर्वाधिक प्रिय धार्मिक एवं सांस्कृतिक मेला है। हिंदू पंचांग के अनुसार चौदह या पंद्रह जनवरी को मकर संक्रांति के दिन माघ महीने में यह मेला आयोजित होता है और यह भारत के सभी प्रमुख तीर्थ स्थलों में मनाया जाता है। और इनमें यहाँ पर दोस्तों पानी में नहाना बहुत ही पवित्र माना जाता है और नदी या सागर स्नान इसका मुख्य उद्देश्य होता है। और प्रत्येक वर्ष जनवरी फरवरी माह में यहाँ पवित्र संगम के किनारे, संगम यानी कि तीन नदियों का संगम जो मैंने आपको बताया, विश्व प्रसिद्ध माघ मेला आयोजित होता है, जो प्रत्येक जनवरी में वर्ष मकर संक्रांति को आरंभ होकर फरवरी में महाशिवरात्रि को समाप्त होता है माघ मेला। और आयोजित किया जा रहा है जब उत्तर प्रदेश में, तो उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ भी यूनिक वीडियो हमारी चैनल पर अवेलेबल है, आपकी जरूरत के लिहाज से देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश 2020 कौन कौन सी घटनाओं के कारण सुर्खियों में रहा वो आपको इस वीडियो में मिलेगा। चलिए पांचवा क्वेश्चन, आईसीसी द्वारा जारी नई टेस्ट रैंकिंग में शीर्ष पर कौन है? इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल द्वारा हाल ही में टेस्ट बल्लेबाजों की रैंकिंग जारी की गई और इसमें कौन? केन विलियमसन टॉप पर पहुंच गए हैं। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है केन विलियमसन। हमारे विराट कोहली इसमें दूसरे स्थान पर और स्टीव स्मिथ इसमें तीसरे स्थान पर है। तो आईसीसी द्वारा यह नई टेस्ट रैंकिंग जारी की गई है। आईसीसी की ताजा टेस्ट रैंकिंग में केन विलियमसन, विराट कोहली और स्टीव स्मिथ को पीछे छोड़कर नंबर एक बल्लेबाज बन गए हैं। किस देश के हैं? आपको इस ड्रेस के जरिए ही पता चल गया। वेल गुड। तो यह है न्यूजीलैंड के। वह कोहली से 11 और स्मिथ से 13 पॉइंट आगे निकल गए हैं। और आईसीसी ने साल के आखिरी दिन नई टेस्ट रैंकिंग जारी कर दी है, जिसमें टॉप पर है यह केन विलियमसन। छठा क्वेश्चन, नंदा देवी चोटी पर चढ़ने वाले पहले भारतीय कौन थे जिसका हाल ही में निधन हो गया है? नंदा देवी चोटी पर चढ़ने वाले पहले भारतीय थे कर्नल नरेंद्र बुल कुमार, जिसका हाल ही में निधन हो गया। इमेज में आप देख सकते हैं, नाम मत भूलिएगा, कर्नल नरेंद्र बुल कुमार, जिसका सतासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है। दुनिया की सबसे ऊंची चोटियों पर तिरंगा लहराने वाले अदम्य साहस के प्रतीक कर्नल नरेंद्र बुल कुमार सतासी वर्ष की आयु में निधन हो गया और उनकी रिपोर्ट पर ही सेना ने 13 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को ऑपरेशन मेघदूत चलाकर सियाचिन पर कब्जा बरकरार रखा था और यह दुनिया की सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र में पहली कार्रवाई थी जो हाल ही में कर्नल नरेंद्र बुल कुमार के ही इस कारण से, इस ऑपरेशन मेघदूत के कारण यह सियाचिन हमारे भारत देश का हिस्सा है। और कर्नल नरेंद्र बुल कुमार की बात करें तो उनका जन्म 1933 में रावलपिंडी में हुआ और कर्नल बुल नंदा देवी चोटी पर चढ़ने वाले पहले भारतीय थे। इसके अलावा वह माउंट एवरेस्ट, माउंट ब्लैंक और कंचनजंगा पर भी अपना तिरंगा फहरा चुके हैं। और शुरुआती अभियानों में चार उंगलियां खोने के बाद उन्होंने इन चोटियों पर जीत हासिल की थी। और कर्नल बुल उन्नीस सौ बासठ में भारत की पहली एवरेस्ट विजेता टीम के उप प्रमुख भी थे, यह बात आपको याद रखनी है। और उन्होंने निकनेम बुल हमेशा नाम के साथ लिखा है। उन्हें परम विशिष्ट सेवा मेडल, अति विशिष्ट सेवा मेडल और कीर्ति चक्र जैसे सैन्य सम्मान के अलावा पद्मश्री तथा अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था, जिसका हाल ही में निधन हो गया है।
सातवां question, Punjab smart connect scheme का उद्देश्य क्या है? पंजाब स्मार्ट कनेक्ट स्कीम का उद्देश्य है विद्यार्थियों को स्मार्टफोन देना। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, विद्यार्थियों को स्मार्टफोन देना। यानी कि जो भी स्टूडेंट्स कक्षा बारह तक की पढ़ाई कर चुके हैं तो पंजाब सरकार ने ऐसे विद्यार्थियों को स्मार्टफोन प्रोवाइड किया है। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने पंजाब स्मार्ट कनेक्ट स्कीम के तहत पहले चरण का समापन करते हुए चौवालीस हजार पंद्रह स्मार्टफोन बांटकर अपनी सरकार द्वारा सरकारी स्कूलों के बारहवीं कक्षा के सभी विद्यार्थियों को इस साल के अंत तक एक लाख चौहत्तर हजार पंद्रह स्मार्टफोन बांटे जाने का वादा भी पूरा कर लिया। और इसके जरिए बच्चे अपने घर पर ही, हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण कॉलेज बंद है, तो इस स्मार्टफोन के जरिए वो ऑनलाइन शिक्षा भी पा सकते हैं घर पर बैठे हुए। और इसी तरह स्कूल शिक्षा विभाग ने राज्य भर में सोलह हजार पांच सौ नवासी क्लासरूम स्मार्ट क्लासरूम में बदले हैं और चार करोड़ रुपए की लागत के साथ तीन सौ चौरानवे स्कूलों में तीन हजार पांच सौ दो टैबलेट भी मुहैया करवाए हैं। यानी कि एक तरह से डिजिटल शिक्षा को बढ़ावा देने का काम किया है पंजाब की सरकार ने। और पंजाब की बात करते हैं तो पंजाब से जुड़ा हुआ यूनिक वीडियो मैंने कल ही आपको प्रोवाइड किया था, यदि आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। 2020 में पंजाब कौन-कौन सी घटनाओं के कारण सुर्खियों में रहा वो आपको पता चल जाएगा। आठवां क्वेश्चन, हाल ही में रेल टिकट की ऑनलाइन बुकिंग के लिए ई टिकटिंग वेबसाइट और मोबाइल ऐप के अद्यतन संस्करण का लोकार्पण किसने किया है? ई टिकटिंग वेबसाइट और मोबाइल ऐप का अद्यतन संस्करण लोकार्पण किया है हमारे पीयूष गोयल साहब ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है पीयूष गोयल, बोले तो हमारे रेल मंत्रालय के मंत्री। टिकट बुकिंग के साथ भोजन, विश्राम गृह और होटल की बुकिंग को भी वेबसाइट से जोड़ दिया गया है और यात्री टिकट बुकिंग के साथ ही इस सुविधा को भी लाभ ले सकते हैं। और टिकट बुकिंग के अधिक सुगम बनाने और यात्रियों के समय की बचत के लिए रेलगाड़ी की जानकारी और चयन की प्रक्रिया को आसान करते हुए सभी सूचनाएं एक पेज पर भी उपलब्ध कराई गई है। और जब बात करते हैं रेल मंत्रालय की, तो रेल मंत्रालय से जुड़े हुए आज कुछ नए क्वेश्चन मैं आपके सामने लेकर आया हूं। भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? मार्च 1905 में। भारत की पहली रेल कहां चली थी? मुंबई और ठाणे के मध्य। और भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? 1950 में। नवा क्वेश्चन, हाल ही में भारत के सड़सठवें ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं? सड़सठवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं लियोन मेंडोका। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है लियोन मेंडोका। वो हमारे भारत देश के शतरंज के सड़सठवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। इमेज में आप देख सकते हैं, यह है एक चौदह वर्ष नौ महीने और सत्रह दिन के यह छोटे से लड़के, और वो बन गए हैं हमारे भारत देश के ग्रैंड मास्टर। गोवा के चौदह वर्ष के शतरंज खिलाड़ी लियोन मेंडोका इटली में तीसरा और आखिरी नॉर्मा हासिल करने के बाद भारत के सड़सठवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। और मेंडोका ने चौदह वर्ष नौ महीने और सत्रह दिन में यह उपलब्धि हासिल की है। और जब बात करते हैं शतरंज की और ग्रैंड मास्टर की, तो हमारे छियासठवें ग्रैंड मास्टर कौन थे, बासठवें ग्रैंड मास्टर कौन थे, वो भी मैं आपको बताना चाहूंगा। तमिलनाडु के जी आकाश, इमेज में देख सकते हैं, जी आकाश भारत के छियासठवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने थे। और रौनक साधवानी, यहां पर देख सकते हैं, रौनक साधवानी भारत के बासठवें ग्रैंड मास्टर बने थे। और रौनक साधवानी वह तेरह साल नौ महीने और अट्ठाईस दिन की उम्र में ही ग्रैंड मास्टर बन गए थे। और दिल्ली के पृथु गुप्ता, जो यहां देख सकते हैं, दिल्ली के पृथु गुप्ता चौसठवें ग्रैंड मास्टर बने थे। और विश्व में सबसे अधिक ग्रैंड मास्टर किस देश के हैं? रूस देश के हैं। कितने हैं? दो सौ पचपन। और विश्वनाथ आनंद की बात करें तो विश्वनाथ आनंद भारत के पहले ग्रैंड मास्टर थे, जो यहां आप इमेज में देख सकते हैं। दसवां क्वेश्चन, हाल ही में माइकल किंडो का निधन हो गया, वे कौन थे? माइकल किंडो वो हमारे भारत देश के एक जाने माने हॉकी प्लेयर थे जिसका हाल ही में निधन हो गया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है हॉकी प्लेयर। इमेज में आप देख सकते हैं माइकल किंडो को। अर्जुन अवार्ड से सम्मानित माइकल किंडो का सिमडेगा में निधन हो गया और उन्होंने राउरकेला के इस्पात जनरल अस्पताल में अंतिम सांस ली। वह तिहत्तर वर्ष के थे। और माइकल किंडो उन्नीस सौ पचहत्तर विश्व कप में स्वर्ण पदक और उन्नीस सौ बहत्तर में ओलंपिक में कांस्य पदक जीतने वाली भारतीय टीम के सदस्य थे। और माइकल किंडो का जन्म कहाँ हुआ था? सिमडेगा जिले के कुदेरग ब्लॉक के बैदमा गांव में हुआ था। कहां पर? सिमडेगा जिला, कुदेरग ब्लॉक और बैदमा गांव में माइकल किंडो का जन्म हुआ। माइकल किंडो सेना से सेवानिवृत्त होने के बाद steel authority of India limited Rourkela में ट्रेनिंग दे रहे थे और यहीं बस गए थे और हाल ही में निधन हो गया है। ग्यारहवां क्वेश्चन, हाल ही में सहजन के उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए किसने किसानों की मदद की? सहजन के उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए एपेडा ने किसानों की मदद की। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है एपेडा। और यहां आप देख सकते हैं यह है सहजन का पाउडर, और इसका निर्यात किया गया है हाल ही में अमेरिका में। अंतरराष्ट्रीय बाजार में सहजन यानी कि मोरिंगा पाउडर की बढ़ती मांग को देखते हुए भारत ने इसका निर्यात शुरू किया है और हाल ही में दो टन जैविक सहजन पाउडर अमेरिका को हवाई मार्ग के जरिए भेजा गया। और सहजन का साइंटिफिक नेम क्या है? मोरिंगा ओलिफेरा। क्या? मोरिंगा ओलिफेरा जो सहजन का साइंटिफिक नेम है। और एपीडा के सहयोग से आने वाले समय में सहजन की प्रसंस्कृतिक इकाइयों को स्थापित किया जाएगा और इसके जरिए कुछ वर्षों में ही निर्यात में बढ़ोतरी होगी, जिसका सीधा फायदा किसानों को मिलेगा। और सहजन का इस्तेमाल सैकड़ों वर्ष से उपचार और मानव शरीर को फायदा पहुंचाने वाले गुणों की वजह से किया जा रहा है और इसी वजह से सहजन की पत्तियां से बनना पाउडर और सहजन के तेल की मांग में काफी बढ़ोतरी हुई है और दुनिया भर में उपभोक्ता सहजन का इस्तेमाल दवाओं, पोषक तत्वों और भोजन के लिए करते हैं। और जब बात करते हैं एपीडा की, तो एपीडा का पूरा नाम क्या होता है? Agricultural and processed food products export development authority. और किसी भी उत्पाद को जैविक प्रमाण पत्र विनियामक निकाय एपीडा के मूल्यांकन के बाद ही दिया जाता है। बारहवां क्वेश्चन, हेल्दी इंडिया हमदर्द इंडिया अभियान किस उद्देश्य से लॉन्च किया गया? हेल्दी इंडिया हमदर्द इंडिया अभियान मुफ्त में चिकित्सा परामर्श और यूनानी उत्पाद उपलब्ध कराने हेतु लॉन्च किया गया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। तो देश के सबसे भरोसेमंद यूनानी ब्रांड हमदर्द लेबोरेटरीज ने अपने हेल्दी इंडिया हमदर्द इंडिया के अभियान का विस्तार करते हुए नोएडा में मोबाइल हेल्थ वैन पहल को लॉन्च किया है और कंपनी दिल्ली में इस पहल इस पहल को पहले ही शुरू कर चुका है। और हमदर्द लेबोरेटरीज मेडिसिन डिवीजन के चेयरमैन कौन है? अब्दुल मजीद। और हेल्दी इंडिया हमदर्द इंडिया अभियान और मोबाइल वैन पहल सेहतमंद रहने के लक्ष्य को पूरा करने के लिए काफी सोच समझकर तैयार किया गया है। यानी कि यहां पर यूनानी चिकित्सा पद्धति के कारण कोई भी साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। तेरहवां क्वेश्चन, राज्य पुलिस बल की आतंकवाद रोधी क्षमता बढ़ाने के लिए विशेष प्रयोजन सेल गठित करने का फैसला किसने किया है? एक विशेष प्रयोजन सेल गठित करने का फैसला किया है पंजाब राज्य की सरकार ने और उसका मकसद है आतंकवाद रोधी क्षमता को बढ़ाना। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है पंजाब। पंजाब सरकार ने राज्य पुलिस बल की आतंकवाद रोधी क्षमता बढ़ाने और उसकी प्रौद्योगिकी संबंधी जरूरतें पूरा करने के लिए विशेष प्रयोजन सेल गठित करने का फैसला लिया है। और विशेष प्रयोजन सेल गठित करने का उद्देश्य क्या है? सीमावर्ती राज्य में ड्रोन के जरिए हथियारों और नशीली दवाओं की तस्करी और सीमा पार के आतंकवाद को रोकना है।
और जब बात करते हैं पंजाब की, तो पंजाब को अन्न का भंडार भी कहा जाता है। पंजाब का गठन 1 नवंबर 1966 को हुआ और पंजाब का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? पांच नदियों का क्षेत्र। और ये पांच नदियां कौन-कौन सी? सतलुज, ब्यास, रावी, चिनाब और झेलम। और पंजाब राज्य के राज्यपाल कौन है? वीपीसी बदनौर। और पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह, जिसका मैंने हाल ही में जिक्र किया। और भारत के कुल गेहूं उत्पादन का 60% और चावल का 40% उत्पादन अकेले पंजाब में होता है। चौदह क्वेश्चन, छत्तीसवीं ऑल इंडिया योगासन sports championship and national Patanjali Yoga conference व योगा कप में 55 वर्ष से ऊपर आयु वर्ग में गोल्ड मेडल किसने जीता है? एक जाने माने योगा मास्टर इलम चंद इंसा ने यह गोल्ड मेडल जीता। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है इलम चंद इंसा। 25 से 27 दिसंबर को हरियाणा के पलवल में, कहां पर? पलवल में 36वीं ऑल इंडिया योगासन sports championship and national Patanjali Yoga conference व योगा कप का आयोजन किया गया। और 89 वर्षीय इलमचंद इंसा ने बुढ़ापा व बीमारियों को मात देते हुए अंतरराष्ट्रीय मैचों में अपना लोहा मनवाया। इमेज में देख सकते हैं 89 वर्ष की आयु के है यह व्यक्ति और उन्होंने 55 वर्ष से ऊपर आयु वर्ग में हरियाणा के सभी प्रतिभागियों को पछाड़ते हुए योगासन में गोल्ड मेडल जीता है। और इलमचंद इंसा ने योगासन, मैराथन, एथलेटिक्स व पोल वाल्ट में अंतरराष्ट्रीय 100, राष्ट्रीय 200 और राज्य स्तर पर 115 पदक सहित कुल 415 पदक अपने नाम कर चुके हैं और जिसमें उन्होंने गोल्ड, सिल्वर व कांस्य पदक हासिल किए हैं। और यहां आप देख सकते हैं यह है व्यक्ति, नाम मत भूलिएगा। और इलम चंद ने Dronacharya award, pride of India award, ज्येष्ठ yoga Shiromani award, the best Indian yoga coach award व champion of the international award जीते हैं। किसने? इलम चंद इंसा ने। पंद्रहवा क्वेश्चन, डीआरडीओ ने सहायक एनजी का सफल परीक्षण कहां से किया? डीआरडीओ ने सहायक एनजी का सफल परीक्षण किया है गोवा से। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है गोवा। और डीआरडीओ बोले तो रक्षा अनुसंधान व विकास संगठन, बोले तो डीआरडीओ ने भारतीय नौसेना के साथ गोवा के तट पर भारतीय नौसेना के I L thirty eight S D aircraft से एयर ड्रॉप्ड कंटेनर सहायक एनजी का सफल परीक्षण किया है। इमेज में आप देख सकते हैं सहायक एनजी को। और सहायक एनजी भारत में स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित पहला एयर ड्रॉप्ड कंटेनर है। और इस कंटेनर में सामान को रखकर इसे एयरक्राफ्ट या हेलीकॉप्टर की सहायता से किसी भी स्थान पर गिराया जा सकता है।
और जब गोवा में यह ट्रायल लिया गया, गोवा की कैपिटल का नाम है पणजी और गोवा के राज्यपाल सत्यपाल मलिक थे, लेकिन अब बन गए हैं भगत भगत सिंह कोश्यारी। ओके, तो हमारे गोवा के राज्यपाल कौन बन गए हैं? भगत सिंह कोश्यारी, जो वर्तमान में महाराष्ट्र के भी राज्यपाल है। और गोवा के मुख्यमंत्री है प्रमोद सावंत, इमेज में आप देख सकते हैं। और गोवा की स्थापना कब हुई? 30 मई उन्नीस सौ सतासी को। और गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? 19 दिसंबर को। और 19 दिसंबर 1961 को भारतीय सेना ने ऑपरेशन विजय अभियान शुरू करके गोवा, दमन और दीव को पुर्तगालियों के शासन से मुक्त कराया था और इसीलिए प्रतिवर्ष 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, भारत का सबसे पहला चरखे वाला तिरंगा कहां फहराया गया था? चरखे वाला तिरंगा सबसे पहला फहराया गया था अहमदाबाद में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है अहमदाबाद। लगभग सभी दोस्तों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। उनमें से कुछ सब्सक्राइबर फ्रेंड के मैं यहां नाम लेना चाहूंगा। वाला संजय, वरु प्रवीण, भूमिका बागिया, चौहान चेतन सिंह, हुम्बल संजय, गुरुचरण पंचाल, करण सतवारा, टेलर कश्यप, इन सभी दोस्तों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। योगेश रावत, वाला दरबार, भावना तड़वी, प्रवीण ठाकुर, चावड़ा पूजा, सुनील गहलोत, चौधरी अशोक भाई, सागर चावड़ा, इन सभी दोस्तों ने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। मकवाना जयेश ए, चौधरी प्रतीक, मेर पीयूष, गोहिल अरविंद कुमार हंसराज, संजय राठौड़, लवकुश शाह, हरेंद्र सोलंकी, तुषार ओझा, सभी दोस्तों को सही आंसर देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ए रहा स्क्रीन पर, भारत किसके साथ मिलकर वायुसेना युद्धाभ्यास स्काई रोस आयोजित करेगा? भारत किस देश के साथ मिलकर एक वायुसेना युद्धाभ्यास स्काई रोस आयोजित करेगा और कहां आयोजित किया, किया जाएगा वो भी मैंने आपको बताया था। और यदि आपको आंसर पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, क्योंकि एक बार आप लिख देंगे फिर आप उसे कभी नहीं भूलेंगे। और वीडियो वाकई में आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर कीजिए। बस छोटी सी उम्मीद के साथ वीडियो खत्म करते हैं। कल फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।